हेलो दोस्तों, iMagnus पर आप सभी का स्वागत, वंदन और अभिनंदन है। मैं हूं O.P. Rathore और हम मैथ्स सी सेट के लिए मैथ्स सेक्शन जो पढ़ रहे थे उसमें इससे पहले <coughs> मिक्सचर टॉपिक हो गया था हमारा। ये एलिगेशन टॉपिक आज शुरू कर रहे हैं हम, एलिगेशन। तो पहले समझते हैं कि एलिगेशन क्या होता है और फिर इसके क्वेश्चंस देखेंगे वन बाय वन। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास को। अगर आप लोग यूट्यूब पर ये वीडियो देख रहे हैं और आपको इस क्लास का सॉल्यूशन चाहिए तो आप हमारा ये iMagnus चैनल है, Telegram channel iMagnus UPSC oblique MPPSC, इस पर जाके आप इसका पीडीएफ सॉल्यूशन का जो पीडीएफ है वो पीडीएफ के फॉर्म में आप देख पाएंगे। ठीक है, तो इस तरह का ये कुछ टेलीग्राम चैनल है हमारा। ऐसे वीडियो की आपको लिंक मिल जाएगी और उसी के नीचे आपको पीडीएफ की लिंक मिल जाएगी। समझ पा रहे हो मेरी बात को? ये टेलीग्राम चैनल है, इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए तो शुरू करते हैं एलिगेशन। एलिगेशन क्या होता है पहले तो ये समझ लीजिए। देखो, एलिगेशन को हिंदी में बोलते हैं प्रमिश्रण। इससे पहले हम मिश्रण पढ़ चुके हैं, मिश्रण यानी मिक्सचर। एलिगेशन होता क्या है? एलिगेशन एक्चुअल में दो से ज़्यादा चीज़ों पर लगाया जाता है। आपको तीन चीज़ें दी होंगी या तीन किसी वस्तुओं के रेट्स दिए होंगे, उसमें कहा जाता है कि एक ए प्रकार की वस्तु है और एक बी प्रकार की वस्तु है, दोनों को मिलाकर एक सी प्रकार की वस्तु बनाई जाती है। सी प्रकार की वस्तु मिलाई जा, बनाई जाती है। तो बताइए कि ए और बी का जो रेशो होगा वो क्या होगा। और यहाँ पर जो रेशो निकल कर आता है, सपोज करो एक्स और वाई रेशो है, वो जो रेशो होता है वो उनकी क्वांटिटी का होता है, क्वांटिटी का होता है। और यहाँ पर ए और बी के क्या दिए होंगे आपको, रेट दिए होंगे। क्या दिए होंगे? अक्सर रेट मिलेंगे आपको देखने को यहाँ पे। अब ऐसा नहीं है कि हमेशा रेट पर ही सवाल बनेगा, सवाल कई प्रकार के बनते हैं। ये एलिगेशन एक ऐसा टॉपिक है, वैसे तो एलिगेशन कुछ नहीं है, बस एवरेज को आसान बनाने का एक तरीका है। Alligation is nothing but method of average. Average को आसान बनाने का तरीका आप कहेंगे कैसे, मैं आपको आगे बताऊंगा कि इसको प्रॉफिट एंड लॉस में लगा सकते हैं आप, सी आई एस आई में लगा सकते हैं, टाइम एंड डिस्टेंस में लगा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जिसमें एलिगेशन को लगाया जा सकता है। हर किसी टॉपिक में मैं ये कह सकता हूं कि लगभग हर टॉपिक में आप एलिगेशन लगा सकते हो। तो हमको एलिगेशन की बेसिक प्रॉपर्टी जो है वो सीखनी है। इस क्लास में आपको ये सीखना है कि एलिगेशन का यूज कैसे करते हैं। उसके बाद में हम क्वेश्चंस का क्वेश्चन भी देखेंगे हर टॉपिक के, चाहे वो प्रॉफिट एंड लॉस के हों, चाहे परसेंटेज के हों, चाहे एल, चाहे सी आई एस आई के हों या फिर अन्य किसी टॉपिक के, उनमें भी एलिगेशन लगेगा। ठीक है, चलिए तो पहले एक पहले क्वेश्चन से आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। देखो सवाल कैसे मिलेगा मैं आपको पहले बता दूं। एक सवाल लेकर, सवाल ऐसा होगा कि एक आदमी है, उसके पास दो प्रकार की चीनी है, दो प्रकार की चीनी है एक्स और वाई।
जो पहले प्रकार की चीनी है वो दस रुपये प्रति केजी की है, दस रुपये प्रति केजी की है, और दूसरी चीनी है अट्ठारह रुपये प्रति केजी की, अट्ठारह रुपये प्रति केजी। जब वो इन दोनों चीनी को आपस में क्या कर देता है, मिला देता है। जब वो दोनों प्रकार की चीनी को आपस में मिला देता है तो उस मिश्रण का भी तो कुछ मूल्य होगा कि नहीं होगा। जो मिक्सचर बनेगा उस मिक्सचर का भी कुछ प्राइस होगा। तो वो कहता है कि जब हमने इस मिक्सचर को मिला दिया तो उसका मूल्य पंद्रह रुपये प्रति केजी बन जाता है। कितना बन जाता है? फिफ्टीन रुपये प्रति केजी। मिक्सचर का प्राइस हमेशा बीच में आएगा। मिक्सचर का प्राइस दोस्तों कहाँ आएगा? बीच में आएगा। अब आपको क्या करना, आपके पास तीन प्राइस हैं। एक दस रुपये प्रति किलो वाली चीनी थी, दूसरी अठारह रुपये प्रति केजी वाली चीनी थी। दोनों को जब मिला दिया तो मिश्रण का जो प्राइस बना वो पंद्रह रुपये प्रति केजी बन गया। आपको एक चीज़ और देखने को मिलेगी कि यहाँ पे 99% क्वेश्चन में ऐसा मिलेगा कि एक प्राइस मिडिल प्राइस से ज़्यादा होगा और एक कम होगा। तो आप देख पा रहे हैं एक पंद्रह से कम है यानी दस, दूसरा पंद्रह से ज़्यादा यानी अठारह है। यानी जो बीच में प्राइस आता है या फिर मिश्रण का जो मूल्य आता है वो हमेशा एक से छोटा होता है और दूसरे से बड़ा होता है। अब इसका करना क्या होता है? बोले इसका करना ये है कि आपको ऐसे एरो लगाने हैं। ये उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जिन्होंने इससे पहले कभी एलिगेशन नहीं पढ़ा। ऐसे आपको दोनों साइड से एरो लगाना है और एरो के ही डायरेक्शन में बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू घटा के लिखना है। जैसे 18 है या 15 है, 18 में से 15 जाएगा तो बचेगा 3, हमने रेशो लगा लिया। अब अब 15 में से 10 को घटाना, मतलब छोटी में से बड़ी, बड़ी में से छोटी वैल्यू घटा के लिखना, नेगेटिव वैल्यू का यूज नहीं करना। 15 में से 10 जाएगा तो कितना बचेगा दोस्तों, 5। अब आप देख पा रहे होंगे कि ये थ्री रेशो फाइव आ गई। ये थ्री रेशो फाइव क्या है? क्वांटिटी का रेशो। किस चीज का है? क्वांटिटी का रेशो। किस चीज की क्वांटिटी है? जो चीनी के बारे में हम बात कर रहे थे कि ये दस रुपये प्रति किलो वाली चीनी है, एटीन रुपीज प्रति केजी वाली चीनी है। जब आपस में मिला देते हैं तो उनका मूल्य फिफ्टीन रुपीज प्रति केजी बन जाता है। तो आपसे पूछा जाता है कि बताइए दोनों प्रकार की चीनी का रेशो कितना था, अनुपात कितना, तो आपका जवाब होगा तीन रेशो पाँच, तीन रेशो पाँच। अब हो सकता है वो इसमें क्वांटिटी दे देता, बोल देता ये वाली तीस के जी है, तो आप कहते हैं अगर तीन रेशो की वैल्यू तीस के जी तो बताइए बाय वाली चीनी कितनी होगी, बोले पाँच रेशो की वैल्यू पचास के जी। कुछ भी पूछा जा सकता है उससे आगे, ठीक है। तो ये है बेसिक कॉन्सेप्ट इसका कि आपको तीन अगर प्राइस दिए तो जो रेशो निकल के आने वाला है वो किस चीज़ का आएगा, उनकी क्वांटिटी यानी मात्रा का। हिंदी में बोलते हैं इसे मात्रा, हिंदी वाले जल्दी भड़क जाते हैं, बोले हिंदी में क्यों नहीं लिखते हो, है ना। चलो क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है बहुत ही आसान। कोई दुकानदार किस अनुपात में बारह रुपये प्रति किलोग्राम वाली और सात रुपये प्रति किलोग्राम वाली चीनी को मिश्रित करे कि मिश्रण का मूल्य आठ रुपये प्रति केजी बन जाए। देखो भाई, दो प्रकार की आपको चीनी दे रखी है, चीनी दे रखी है दो प्रकार की। पहली वाली चीनी है, मैंने कहा ये पहली चीनी है, इसका प्राइस है बारह रुपये प्रति केजी, बारह। दूसरी वाली चीनी है, इसका मूल्य है सात रुपये प्रति केजी, हमने लिखा है यहाँ पे सात। और दोनों को किस अनुपात में मिलाएं कि मिश्रण का जो मूल्य बने, यानी जो मिक्सचर बनेगा उसका प्राइस कितना रह, हो जाएगा आठ रुपये प्रति केजी, तो मिक्सचर का प्राइस आ जाएगा बीच में। अब आपको वही करना है, एरो लगाइए और सिंपल सा एरो के डायरेक्शन में घटा दीजिए। ये जो तीर का आप निशान देख रहे हैं, बारह में से आठ जाएगा तो इस साइड वैल्यू आएगी, जिधर की तरफ एरो लगे ना, बारह में से आठ जाएगा तो यहाँ आएगा चार, आठ में से सात जाएगा, ये आठ बड़ा है सात छोटा है तो कितना बचेगा एक। ये जो रेशो आया ये आ गया आपकी क्वांटिटी यानी मात्रा का, क्वांटिटी मतलब मात्रा का अनुपात। उसने यही आपसे पूछा था कि इन्हें किस अनुपात में मिलाएं कि प्राइस आठ रुपये प्रति केजी हो जाए, तो हमें अनुपात बताना था, अनुपात आ गया बी ऑप्शन वन रेशो फोर। क्या आ गया वन रेशो फोर, ठीक है। चलो ये तो पहला क्वेश्चन था, बहुत आसान सवाल था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस सवाल को हम दो सवाल के बाद करेंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए बीस रुपये प्रति केजी वाली और पंद्रह रुपये प्रति केजी वाली चीनी को किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रित चीनी को सोलह रुपये प्रति केजी में बेचने पर न लाभ हो न हानि। एक चीज और ध्यान से सुन लें कि सीपी और एसपी में डिफरेंस होता है, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य में अंतर होता है। अगर किसी चीज को जिस मूल्य पर आप खरीदते हो कुछ लाभ लेकर बेचोगे तभी विक्रय मूल्य निकलेगा, या हानि पर बेचोगे तो विक्रय मूल्य होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपको प्राइस दे रखा है, जैसे ये बीस रुपये प्रति केजी और पंद्रह रुपये प्रति केजी, ये सीपी दे रखा है, क्या दे रखा है क्रय मूल्य। तो आपको क्रय मूल्य की ही तीनों वैल्यू यूज करनी है। जो तीन वैल्यू यूज करने वाले हो, फर्स्ट सेकंड और मिडिल वाली वैल्यू, वो तीनों ही कौन सी होनी चाहिए, क्रय मूल्य होना चाहिए, ना कि विक्रय मूल्य। एक भी विक्रय मूल्य नहीं होगा, एक जैसी राशियां होनी चाहिए। जैसे वो कह रहा है कि एक तो चीनी थी बीस रुपये प्रति केजी वाली, दूसरी चीनी थी पंद्रह रुपये प्रति केजी वाली, और मिश्रण को मिलाकर उसको किस पर बेच दिया, सोलह रुपये प्रति केजी में बेच दिया, जिससे ना तो लाभ हुआ ना हानि। इसका मतलब उसे किस पर बेचा गया, सीपी पर ही बेचा गया। किस पर दोस्तों, सीपी पर ही। तो इसका मतलब इसका मिश्रण का सीपी कितना हो गया, सोलह। एक बीस रुपये प्रति केजी में खरीदी, दूसरी टाइप की चीनी पंद्रह रुपये प्रति केजी में खरीदी, और दोनों प्रकार की चीनी को मिलाया। अब एक मिक्सचर जो बना उसको सोलह रुपये प्रति केजी में बेचा गया, जिससे ना तो प्रॉफिट होता है ना लॉस होता है। इसका मतलब उसको क्रय मूल्य पर ही बेच दिया गया। तो हमारा सीपी कितना है, सोलह ही है भाई। अब देखो आपको लगाना है एलिगेशन। एलिगेशन आप समझ गए होंगे कैसे करना है आपको। बीस में से सोलह जाएगा तो एरो के डायरेक्शन में इस साइड लिखना है, कितना बचेगा दोस्तों, चार। सोलह में से पंद्रह जाएगा तो क्या बचेगा, एक। आपका जवाब होगा one ratio four, one ratio four. कई बार आपको दोनों ही ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे इसमें मिला four ratio one, one ratio four, तो आपका ये डाउट नहीं होना चाहिए कि फोर रेशो वन लगाएं या वन रेशो फोर, क्योंकि आपको जिस फॉर्मेट में क्वेश्चन दिया है, पहले अगर बीस रुपये प्रति किलो वाली की वैल्यू दे रखी है तो आप सवाल में पहले वही लिखेंगे। अगर आपने उल्टा लिख दिया, पंद्रह पहले बीस बाद में लिख दिया, तो आंसर भी उल्टा आ जाएगा, ठीक है, समझ पा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो बहुत बेसिक सवाल हो गए। अब कुछ ऐसे सवाल भी मिल जाते हैं जिनमें मात्रा दी होगी, रेशो के अलावा एक स्टेप और आगे जाते हैं तो उनमें रेश मात्रा मिल जाएगी आपको। चलो इसमें देखते हैं क्वांटिटी का कैसे यूज करता है। इसमें कहा गया कि पचास रुपये प्रति किलो तथा चालीस रुपये प्रति किलो वाली दो तरह के चावल को मिलाया जाता है, पचास और चालीस रुपये प्रति किलोग्राम वाले। एक है पचास रुपये प्रति किलो और दूसरा चालीस रुपये प्रति केजी वाले चावल को मिलाया जाता है तथा पैंतालीस रुपये प्रति किलो में बेचा जाता है। यानी जो मिश्रण का मूल्य है वो कितना है, फोर्टी फाइव। आप देखेंगे मिश्रण का मूल्य हमेशा मिडिल में मिलेगा आपको, एक से छोटा होगा दूसरे से बड़ा होगा। वो कहता है कि अगर चालीस रुपये वाला चावल बीस किलो हो, कितना हो दोस्तों, बीस किलो। चालीस रुपये वाला चावल, ये वाला चावल कितना हो, बीस के जी, बीस के जी है। तो उसने पूछा है आपसे कि दूसरे तरह के चावल की मात्रा बताओ, दूसरे तरह के चावल की मात्रा बताओ। मतलब पचास रुपये प्रति किलो वाला जो चावल है वो कितनी क्वांटिटी ली गई थी। तो सबसे पहले तो मैं एलिगेशन लगा के इनकी क्वांटिटी का रेशो निकालूंगा। तो देखिए पचास में से जब पैंतालीस जाएगा तो बचेगा पाँच, और पैंतालीस में से चालीस जाएगा तो बचेगा पाँच। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो रेशो आया वो क्या आया, पाँच रेशो पाँच मैंने काट दिया तो ये बन गया वन रेशो वन। क्या बन गया, वन रेशो वन। ये वन रेशो वन क्या है, इनकी मात्रा का अनुपात आ गया। किस चीज़ की मात्रा का अनुपात आ गया, चावल की मात्रा का अनुपात। अगर पचास रुपये प्रति किलो केजी वाला चावल एक यूनिट है तो चालीस रुपये प्रति केजी वाला चावल भी वन यूनिट है। और इस वन यूनिट की वैल्यू आपको सवाल में बीस केजी दे रखी है, तो भाई साहब इस वन यूनिट की वैल्यू भी तो बीस केजी हो जाएगी कि नहीं होगी। इस बात का मतलब क्या है, पचास रुपये प्रति किलो वाला जो चावल था वो कितना केजी था, बीस KG. A is the right answer, A इसका सही उत्तर होगा। क्लियर है, ए इसका सही उत्तर होगा। एक सवाल और लेंगे ऐसा, हम इस बात को समझने की कोशिश करेंगे, जिन लोगों को ये बात समझ नहीं आई फिर से इस सवाल में इस बात को समझिए। देखिए दो प्रकार की चीनी का मूल्य पाँच रुपये साठ पैसे और छः रुपये चालीस पैसे। चीनी चीनी आप सोच रहे होंगे कि बार बार ऐसा क्या है चीनी से लगा हुआ, ऐसा कुछ नहीं है भाई, सवाल इसी तरीके से इसी लैंग्वेज में पूछे जाते हैं। बार बार चीनी का इस्तेमाल किया जाता है तो हमने भी सवालों में चीनी का यूज़ किया। एक्चुअल में सभी प्रीवियस ईयर सवाल हैं, तो प्रीवियस ईयर में जैसे सवाल पूछे गए हैं वैसे ही हम आपको दे रहे हैं। देखिए ये कह रहा है कि दो प्रकार की चीनी का चीनी है, पहली वाली जो चीनी है उसका मूल्य पाँच रुपये साठ पैसे है। कितना है, पाँच रुपये साठ पैसे, फाइव पॉइंट सिक्स लिख सकते हैं हम, जीरो भी लिख दो भाई, जैसा लिखा वैसा लिख देते हैं। दूसरी वाली चीनी का प्राइस है six point four zero, six point four zero. और दोनों को जब मिलाया जाता है तो मिलाने के बाद उस मिश्रण की प्राइस कितनी हो जाती है, सिक्स पॉइंट टू जीरो।
उस मिश्रण की प्राइस कौन कितनी हो जाती है? छः दशमलव दो जीरो, छः दशमलव दो जीरो। बात समझ पा रहे हैं? पहले प्रकार की चीनी का प्राइस 5.6, दूसरी प्रकार की चीनी का प्राइस 6.4 और मिलाने के बाद जो मिश्रण बनता है या मिक्सचर बनता है उसका प्राइस कितना हो जाए? 6.20। अब इनको जब मिलाया जाता है तो बोले कुछ ना कुछ रेशो निकलेगा इनका। हम देखते हैं क्या रेशो निकलेगा। रेशो निकालने का तरीका क्या है, आपको इसमें से इसको घटा के इसी एरो के डायरेक्शन में लिखना है। 6.40 में से 6.20 जाएगा तो 0.20 आएगा, बोले बिल्कुल आएगा। इतना तो आपको घटाना आना चाहिए। 6.20 में से 5.60 जाएगा तो कितना आ जाएगा ये दोस्तों, 2 और 4 6, 0.60 आ जाएगा, 0.60 आ गया। अब देखो हमें जब इनका रेशो चाहिए तो पॉइंट से पॉइंट काट दिया, 20 से कम 20, 20 तिया 60 आ गया। कितना आ गया? 20 तिया 60। ये जो वन रेशो थ्री आया, वन रेशो थ्री आया, इनकी क्वांटिटी का रेशो आ गया, क्वांटिटी का रेशो आ गया, समझ रहे हैं? क्वांटिटी का रेशो, किसकी क्वांटिटी का रेशो? चीनी की क्वांटिटी यानी उनकी मात्रा का रेशो आ गया वन रेशो थ्री। वो पहले से ये बात बोल रहा है कि पहली वाली 20 केजी चीनी है तो दूसरी वाली कितनी होगी? पहली वाली चीनी कितनी है दोस्तों? 20 केजी है, 20 केजी है। तो बताओ दूसरी प्रकार की चीनी कितनी होगी? तो हमने कह दिया अगर एक रेशो की वैल्यू 20 किलो है तो तीन रेशो की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 60 केजी। तीन रेशो की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 60 केजी। एक की वैल्यू 20 तो तीन की वैल्यू 60। आंसर हो जाएगा बी। बी इसका सही उत्तर होगा, बी इसका सही आंसर होगा। 60 KG is the right answer. Clear है? चलिए आई होप कि यहाँ तक आपको सवाल समझ आए होंगे। अब हमने जो सेकंड क्वेश्चन छोड़ा मैं उसको उस पर आता हूँ पहले, नहीं तो आपको लगेगा मास्टर को शायद सवाल नहीं आ रहा इसलिए छोड़ दिया, ऐसा नहीं है। देखो ये छत्तीसगढ़ पीएससी में पूछा था 2020 में, 2020 में सीजीपीएससी ने पूछा। ये तो और भी आसान सवाल था, पर मैं आपको बीच में कंफ्यूज नहीं करना चाहता। एक्चुअल में एलिगेशन का सही मतलब समझा रहा था, इसलिए मैंने कहा चार सवाल हम लगातार कर लेते हैं, उसके बाद में इस सवाल को छेड़ेंगे। तो अब देख लेते हैं इसको, इसके साथ क्या छेड़खानी करनी है। बोले हज़ार रुपये प्रति किलोग्राम वाली ए धातु है और सात सौ रुपये प्रति केजी वाली बी धातु, इनको टू रेशो थ्री के रेशो में मिलाया जाता है और एक मिश्र धातु बनाएगी। इनको दो तीन के अनुपात में मिलाकर एक मिक्सचर बनाया गया। तो पंद्रह किलो मिश्र पंद्रह केजी ऐसी धातु बनाने में कितनी लागत आएगी? देखो ए और बी जो धातु है उसका रेशो कितना है? Two ratio three. अगर इनके अनुपात की बात करूं तो दो अनुपात तीन है। अगर मैं कहता हूं कि ये टोटल अनुपात को देखूं तो कितना है, आप कहोगे पाँच, लेकिन वास्तव में पाँच नहीं है, कितना है? पंद्रह केजी है। तो मुझे इनकी वास्तविक मात्रा निकालनी पड़ेगी, एक्चुअल क्वांटिटी निकालनी पड़ेगी। हमने कहा कि पाँच रेशो की वैल्यू अगर पंद्रह है तो वन रेशो की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तीन केजी। दोस्तों वन रेशो की वैल्यू अगर तीन केजी है तो दो की वैल्यू छः केजी आ गई और तीन की वैल्यू नौ केजी आ गई। वास्तव में ए जो धातु है वो छः केजी है और बी धातु नौ केजी है। ए धातु छः केजी और बी धातु नौ केजी है।
और ए वाली जो धातु है उसका जो प्राइस है वो कितना है, एक हज़ार रुपये प्रति किलो। कितना, वन थाउजेंड रुपीज पर के जी। अगर तो छः किलो का कितना प्राइस हो जाएगा, बोले छः हज़ार। छः किलो का प्राइस कितना हो गया, छः हज़ार। और दूसरी वाली जो धातु है बी, उसका प्राइस कितना, सात सौ रुपये प्रति के जी। तो नौ सत्ते कितना बन गया, तिरसठ सौ। वो यही पूछ रहा है कि दोनों धातुओं को मिला दे तो कितने रुपए की होंगी, तो दोनों को जोड़ दो भाई, इन दोनों को आप जोड़ते होते आ जाएगा बारह हज़ार तीन सौ रुपये। राहुल गांधी टाइप सवाल था, छोटा सा नन्ना मुन्ना सा, ठीक है। C is the right answer. बहुत सही समझ पा रहे हैं इस बात को, बहुत आसान सा सवाल था इसीलिए मैंने छोड़ दिया था, ठीक है। ये पूछा है छत्तीसगढ़ पीएससी ने, जबकि मैंने जो एनालिसिस किया और देखा जितने स्टेट्स, स्टेट सर्विसेज होते हैं अपने आसपास, एमपी के आसपास, उसमें सबसे ज़्यादा जो मैथ्स और रीजनिंग पूछी जाती है वो सीजीपीएससी में ही पूछी जाती है सबसे ज़्यादा। अगर आप राजस्थान, बिहार, हरियाणा, उत्तराखंड और क्या बोलते हैं झारखंड की बात करो तो इनमें बहुत कम पूछा जाता है। उसके बाद अगर पूछा जाता है तो फिर यूपी में पूछा जाता है सबसे ज़्यादा मैथ्स। और आप छत्तीसगढ़ का पेपर देखोगे तो आपको सी सेट के पेपर में मैथ्स और रीजनिंग ही मिलेगा कम से कम साठ क्वेश्चन। समझ पा रहे हैं? तो ये क्वेश्चन था उसका, ऐसे ही क्वेश्चन एमपी में आते हैं, ठीक है। अगले सवाल पर चलते हैं, ये हम कर चुके हैं बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः देखिए, बोले तीस रुपये प्रति किलो वाले चावल को पैंतालीस रुपये प्रति किलो वाले चावल में किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रित चावल को बयालीस रुपये प्रति केजी में बेचने पर ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो जाए। भाई साहब ये बेचना चाह रहा है मिश्रण को बयालीस रुपये प्रति केजी में, पर इस पर ट्वेंटी परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी ये जो बयालीस है ये क्या है, विक्रय मूल्य है। क्या है दोस्तों, ये विक्रय मूल्य है, और ये दोनों क्या है, क्रय मूल्य। ये भी क्रय मूल्य और ये भी क्रय मूल्य है। तो हमको ये जो बयालीस है इसको क्रय मूल्य में बदलना है, बस इतना सा फर्क है इन सवाल में और पिछले सवालों में। वो कह रहा है पहला वाला जो चावल है उसका मूल्य है तीस रुपये प्रति केजी और दूसरा चावल है पैंतालीस रुपये प्रति केजी। इनको मिलाकर जब बेचा जाता है, मिश्रण को बनाया जाता है, तो बयालीस रुपये पर केजी में बेचने पर ट्वेंटी परसेंट का लाभ होता है, ट्वेंटी परसेंट का लाभ होता है। वो ये कह रहा है आपसे कि बिना लाभ के, मतलब सीपी पर ये बयालीस की जगह कितना प्राइस होगा, इसका सीपी निकालना, बयालीस क्या है, एसपी है। देखो दोस्तों साइड में कैलकुलेशन कर लेते हैं इसकी यहाँ, कि बीस परसेंट लाभ का मतलब क्या होता है, सौ परसेंट होता है किसी भी वस्तु का सीपी, उस पर ट्वेंटी परसेंट का लाभ हो जाए तो बिचेगा कितने में, एक सौ बीस परसेंट में। या फिर मैं ये कहूँ कि बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे पाँच, कैसे, बीस बटे सौ करोगे तो एक बटे पाँच आ जाएगा। अब ये चीज़ जिन लोगों को थोड़ी थोड़ी सी आती है उनको समझ आ रहा होगा, और जिनको नहीं आता उनको भी समझ आ जाएगा। ये जब परसेंटेज पढ़ेंगे तब हम बहुत अच्छे से फ्रैक्शन और परसेंटेज का रिलेशन पढ़ेंगे। नीचे जो पाँच देख रहे हैं आप ये है सीपी, और ऊपर एक जो देख रहे हैं वो है प्रॉफिट।
आप कहेंगे ये अपने मन से कैसे बोल दिया आपने? अरे हमने अपनी मर्जी से नहीं बोला है। जब भी आप इसको रेशो में फ्रैक्शन में लिखोगे, भिन्न में लिखोगे, तो नीचे वाली जो वैल्यू होती है वो सीपी होती है, ऊपर अगर प्रॉफिट वाली वैल्यू तो प्रॉफिट होगा, अगर लॉस होता बीस परसेंट तो ऊपर लॉस की वैल्यू आती। अब आप मुझे बताओ पाँच रुपये की वस्तु पर एक का लाभ हो जाए तो वो कितने रेशो में बिकेगी? बोले छः रेशो में। लेकिन इस छः रेशो की वैल्यू तो बयालीस रुपये है। कितनी है दोस्तों? बयालीस रुपये है, फोर्टी टू, फोर्टी टू। तो आप मुझे बताइए एक रेशो की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी? बोले एक रेशो की वैल्यू आएगी सात। एक रेशो की वैल्यू अगर सात आ गई तो आपका सीपी कितना है? बोले पाँच रेशो, तो पाँच रेशो की वैल्यू कितनी आ जाएगी? वो पाँच सत्ते पैंतीस। कितनी आ जाएगी? पाँच सत्ते पैंतीस। आपको बीच में पैंतीस का यूज करना है बस, पैंतीस का। अब आप देखेंगे तीस में से पैंतीस तो जाएगा नहीं, यानी पैंतीस में से तीस जाएगा तो यहाँ बचेगा पाँच, और पैंतालीस में से पैंतीस जाएगा तो बचेगा दस। ये क्वांटिटी का रेशो आएगा, पाँच से काटा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, ये आ गई आपकी मात्रा यानी क्वांटिटी। क्या आ गई? क्वांटिटी, दो अनुपात एक। और यही उसने पूछा था आपसे कि इनकी मात्रा का अनुपात बता दीजिए, तो आंसर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। आंसर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन ए। ठीक है दोस्तों, समझ आ रहा है? आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला सवाल पढ़िए फटाफट। ये यूपीएसआई 2017 में पूछा गया था। सारे के सारे प्रीवियस ही सवाल मिलेंगे आपको। यूपीएसआई, यूपीएसआई में भी बहुत अच्छा मैथ्स आता है, अच्छे लेवल का, थोड़ा ढंग का मैथ्स आता है, जैसा पीसीएस वगैरह में पूछा जाता है। थोड़े लेंदी लेंदी सवाल आएंगे। मैं अक्सर आपसे यही कहता हूँ हर क्लास में कि जो पीसीएस सी सेट के अंदर जो मैथ आता है वो टफ नहीं आता, एक्चुअल में लेंदी कैलकुलेशन आती है। सवाल आपको देखने में बड़ा मिलेगा, लैंग्वेज वाला सवाल होगा, और सवाल की दिक्कत ये नहीं है कि वो बहुत टफ है या बहुत हाई लेवल का क्वेश्चन है, बस दिक्कत ये होती है कि हमसे कैलकुलेशन नहीं बन पाती है, इसलिए हमें सवाल टफ लगने लगता है। कैलकुलेटिव सवाल पूछा जाता है जिससे आपका टाइम ज़्यादा लगे, ठीक है, टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस होते हैं। वही सीखना है हमें कि टाइम को कम कैसे करें, स्टेप कम कैसे करें, कम से कम समय में सॉल्व कैसे करें। सवाल पढ़ो, छप्पन रुपये प्रति किलोग्राम वाले बीस केजी चावल में छत्तीस रुपये प्रति किलोग्राम की कीमत वाले चावल की कितनी मात्रा को मिलाया जाना चाहिए अगर व्यापारी मिश्रण को अड़तालीस रुपये प्रति किलोग्राम पर बेचकर बीस परसेंट का लाभ कमाना चाहता है। देखो ये प्रॉफिट वाला कॉन्सेप्ट है, ये समझना, मैं दो तीन सवाल आपको करा रहा हूँ, इसमें दो तीन सवालों में ये बात एकदम समझ में आ जानी चाहिए। बोले एक है छप्पन रुपये प्रति केजी वाला चावल, वो कितनी क्वांटिटी है इसकी? बीस केजी है। कितनी है दोस्तों? बीस केजी है। मैंने अपनी जानकारी के लिए लिख दिया बीस केजी। और दूसरा चावल है छत्तीस रुपये प्रति केजी वाला, कितना? छत्तीस रुपये प्रति केजी वाला। जब इनको मिला देते हैं, मिलाकर बेचा जाता है तो उसका मूल्य कितना हो जाता है? अड़तालीस। ये बेचा हुआ मूल्य है बीस परसेंट पर अड़तीस रुपये, बीस परसेंट लाभ पर अड़तालीस रुपये है, वो क्या है? विक्रय मूल्य। अगर लाभ लेकर कोई चीज बेच रहे हो तो इसका मतलब वो विक्रय मूल्य यानी एसपी है। इस एसपी को मुझे सीपी में कन्वर्ट करना है किसी भी तरीके से। हमने देखा अभी पिछले सवाल में कि 20 परसेंट का मतलब होता है एक बटे पाँच। एक बटे पाँच में पाँच क्या है सीपी और एक क्या है प्रॉफिट। अगर पाँच रुपए की चीज़ पर एक का लाभ हो जाए, पाँच की चीज़ पर एक का प्रॉफिट हो जाए, तो वो चीज़ बिकेगी कितने, छः रेशो में। और इस छः रेशो की वैल्यू तो सवाल में 48 दे रखी है, तो हम कहेंगे छः रेशो बराबर है 48 के, तो वन रेशो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बोले छः अट्ठे अड़तालीस आठ। हमारा जो सीपी है वो कितना है पाँच, तो पाँच रेशो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच छट्टे चालीस। कितनी आ जाएगी दोस्तों, पाँच छट्टे चालीस, चालीस रुपये। चालीस रुपये हो गया इसका मिश्रण का मूल्य। कौन सा मूल्य है ये, क्रय मूल्य। ये भी क्रय मूल्य था, ये भी क्रय मूल्य था, तो इसे भी क्रय मूल्य पर लाना था हमें। हमें जो अड़तालीस दिया हुआ था वो क्या था, विक्रय मूल्य यानी एसपी था, उसको हमें सीपी में कन्वर्ट करना था, सीपी में चेंज करना था। छप्पन में से जब चालीस जाएगा तो बचेगा सोलह, और चालीस में से छत्तीस जाएगा तो बचेगा फोर। आप देख पा रहे हैं कि इसको हम काट सकते हैं चार एकम चार, चार से ये चार बार। हमने जो रेशो देखा ये किस चीज़ का आ गया, इनकी मात्रा का, इनकी मात्रा का रेशो आ गया एक रेशो चार। अब आप देखिए वो कहता है कि पहला वाला जो चावल है वो ट्वेंटी के जी है और हमारे हिसाब से वो एक रेशो है। इस एक रेशो की वैल्यू अगर ट्वेंटी के जी है दोस्तों, तो बताइए चार रेशो की वैल्यू क्या अस्सी के जी आ जाएगी? बोलो। एक रेशो की वैल्यू अगर ट्वेंटी के जी है तो फोर रेशो की वैल्यू क्या एट्टी के जी आएगी? और ए इसका सही उत्तर होगा, ए इसका सही आंसर होगा, यही इसका सही आंसर है। तो समझ पा रहे हैं कि प्रॉफिट एंड लॉस, लॉस तो होगा नहीं, उसमें प्रॉफिट पर ही सवाल मिलेंगे आपको, जो भी सवाल मिलेंगे प्रॉफिट पर। हमें यही बात समझनी है कि प्रॉफिट पर दिए तो कैसे डील करें उनको। प्रॉफिट पर देने का मतलब यह है कि आपको एक विक्रय मूल्य यानी एसपी दिया जाता है, बाकी के दो सीपी या क्रय मूल्य मिलेंगे। तो जो एसपी है उसको सीपी में बदलना है, और एसपी कौन सा होगा, मिश्रण वाला प्राइस। तो इस मिश्रण वाले प्राइस को आपको सीपी में बदलना था, बस सवाल खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक आदमी के पास पच्चीस रुपए प्रति लीटर वाला रसायन है, किस अनुपात में पानी को रसायन से मिलाया जाए ताकि मिश्रण को बीस रुपए प्रति लीटर में बेचने पर पच्चीस परसेंट का लाभ हो? ये बहुत बढ़िया सवाल है। इसमें आपको एक ही प्राइस दे रखी है, इसमें क्या दे रखा है दोस्तों, एक ही प्राइस दे रखी है। आपको दे रखा है एक केमिकल, इस केमिकल का प्राइस कितना है दोस्तों, पच्चीस रुपए प्रति लीटर। इस केमिकल में आप मिला रहे हैं क्या, पानी। क्या मिला रहे हैं दोस्तों, पानी यानी वाटर। इसमें मिलाया जा रहा है वाटर। तो इस दूसरे प्रोडक्ट की या दूसरा जो आइटम ऐड किया जा रहा है उसकी तो कोई प्राइस दी नहीं है, उसकी कोई प्राइस दी नहीं है। तो हम लिखें क्या यहाँ पर, बोलो। देखो कोई दूधिया होता है जो दूध में मिलावट करता है और दूध बेचता है वो चालीस रुपये प्रति लीटर, सपोज करो कि चालीस या पचास रुपये प्रति लीटर दूध की प्राइस है, और दूधिया दूध में पानी ऐड कर रहा है, उसके पास दस लीटर दूध है, अगर दो लीटर पानी ऐड करना चाह रहा है तो आपको क्या लगता है वो बिसलेरी लेके मिलाएगा उसमें? भाई बिसलेरी बीस रुपये लीटर वैसे ही आता है, दूध से आधी कीमत का तो पानी है, तो पानी जो भी मिलावट करने के लिए मिलाया जाएगा वो कैसा, फ्री का होगा। कहाँ से भरेगा, हैंडपंप से या नल से।
या पड़ोसी से मांग लेगा। तो वो जो पानी होगा वो कैसा होगा, जीरो रुपये प्रति लीटर का होगा। कैसा होगा, जीरो रुपये प्रति लीटर का। इसे किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रण को ट्वेंटी रुपीज पर लीटर में बेचने पर पच्चीस परसेंट का लाभ हो। देखो दोस्तों, पच्चीस रुपये पर लीटर में खरीदा और वो कह रहा है कि बीस रुपये पर लीटर में बेच दूं तो भी मुझे ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट हो, ऐसा कहीं हो सकता है? खरीदा ज़्यादा में और कम में बेच रहा है तब भी प्रॉफिट चाह रहा है। इसका मतलब ये है कि पानी दबा के मिलाया है, है ना, पानी मिलाया दबा के, इसकी वजह से वो बेच पा रहा है ऐसा। तो हम वही देखते हैं कि भाई पानी मिलाया कितना है, ठीक है, या उनका रेशो क्या होगा पानी और केमिकल का। तो सबसे पहले तो मुझे सीपी निकालना पड़ेगा क्योंकि मेरे को एसपी दिया हुआ है। भाई प्रॉफिट कितना हो रहा है हम ये देखते हैं पच्चीस परसेंट का। दोस्तों प्रॉफिट कितना, पच्चीस परसेंट का, और पच्चीस परसेंट की वैल्यू होती है एक बटे चार। इसमें एक क्या है प्रॉफिट और चार क्या है सीपी, चार क्या है सीपी। अब आप मुझे बताओ कि चार रुपए की चीज़ पर एक का लाभ हो जाए तो वो चीज़ बिकेगी कितने में, पाँच रेशो में। लेकिन उस पाँच रेशो की वैल्यू सवाल में तो बीस रुपये प्रति किलो दे रखी है प्रति लीटर, पाँच रेशो बराबर हैं बीस रुपये के, तो एक रेशो किसके बराबर आ जाएगा, बोले पाँच चौके बीस, चार रुपये के। लेकिन हमारा सीपी तो चार है, तो चार रेशो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सोलह रुपये। कितनी आ जाएगी, सोलह रुपये। इसका यूज करना मुझे सोलह रुपये का, सोलह कहाँ आ जाएगा, यहाँ बीच में आ जाएगा। अब एलिगेशन लगाओ, अब देखो पच्चीस में से सोलह जाएगा तो कितना बचेगा, नौ। यहाँ क्या करेंगे, सोलह में से जीरो घटाएंगे, क्या सिक्सटीन में से जीरो माइनस करेंगे तो सोलह ही बचेगा। उसने यही तो कहा था कि उनकी क्वांटिटी का रेशो बताइए, किसकी क्वांटिटी का, केमिकल और वाटर की। केमिकल और वाटर यानी रसायन और पानी की क्वांटिटी का रेशो बताना है तो वो आ जाएगा सोलह रेशो नौ। B is the right answer. क्या हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बात समझ आ रही है आपको? बड़े ही आसान सवाल है, बहुत आसान है, आप समझने की कोशिश करें बस, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि शुद्ध दूध का मूल्य अस्सी रुपये प्रति लीटर है। प्योर मिल्क है ये, प्योर मिल्क हम दूध लिख लेते हैं, मिल्क, इसका मूल्य है अस्सी रुपये प्रति लीटर और इसमें सोलह लीटर पानी मिला दिया गया। भाई साहब कितना मिलाया, सोलह लीटर, बड़ा ही बेईमान दूध वाला था, इसमें उसने पानी मिला दिया सोलह लीटर। इसका प्राइस क्या होगा? और ऐसा करने के बाद उसने साठ रुपये पर लीटर में मिश्रण, जो मिश्रण बना, ऐसा करने के बाद यानी दूध में पानी मिलने के बाद एक मिश्रण बन गया, उस मिश्रण का प्राइस हो गया साठ रुपये पर लीटर। कितना, साठ रुपये पर लीटर। क्यों होगा? अरे मिल्क जो शुद्ध था, दूध जो शुद्ध था वो हमेशा महंगा था, जब पानी डाल दिया जाएगा तो सस्ता होगा। तो वो यही कह रहा है कि जो मिश्रण है उसका मूल्य कितना हो गया, बोले साठ हो गया।
तो आप मुझे बताइए यहाँ पे जो पानी है उसका प्राइस कितना होगा? बोले जीरो होगा। ये हमेशा जीरो रहेगा। जब भी आप किसी प्रोडक्ट में पानी, किसी भी चीज़ में पानी मिलाओगे तो पानी हमेशा कैसा लोगे? फ्री वाला। पानी दोस्तों कैसा लेना? फ्री वाला। वैसे भी इंडियंस हमेशा फ्री की चीज़ें चाहते हैं। अस्सी में से साठ जाएगा तो ट्वेंटी बचेगा, साठ में से जीरो जाएगा तो सिक्सटी। जब मैं बीस से इसको काटूं, बीस से कम बीस, बीस तीस साठ, तीन एक का रेशो आ गया। और ये है इनकी क्वांटिटी का रेशो। किसकी क्वांटिटी का रेशो है? दूध और पानी की क्वांटिटी का रेशो। लेकिन वो ये नहीं कह रहा आपसे कि दूध और पानी की क्वांटिटी यानी मात्रा का अनुपात बताइए। उसने कहा कि अगर पानी 16 लीटर मिलाया गया, पानी कितना है? 16 लीटर, अगर एक रेशो की वैल्यू कितनी है? 16 लीटर है, तो बताइए तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 48 लीटर। कितनी दोस्तों? 48 लीटर। 48 इसका सही उत्तर होगा। A is the right answer, A is the right answer. Clear है? चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आप उसकी टेंशन ना लें, केवल वीडियो पर फोकस रखें, उसको देखें ध्यान से, नोट्स की दिक्कत ना लें। आप जब ये क्लास ख़त्म हो जाती है, जब भी ये अपलोड होगी, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जाके इस वीडियो क्लास की ना ये पीडीएफ ले सकते हैं वहाँ से, ठीक है। तो पीडीएफ से आप नोट्स बना सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं अपना। जल्दी से रिवीजन करना है तो फटाफट क्वेश्चन देखिए और वहीं सॉल्यूशन मिल जाएगा। ये क्वेश्चन दिख रहा है, ऐसे ही सॉल्यूशन मिल जाएगा। नेक्स्ट <clears throat> देखो अगले टाइप का क्वेश्चन है। इनके जो फॉर्मेट है आप सवाल के पढ़ लीजिए, कुछ ऐसे ही आते हैं, हूबहू ऐसे ही मिलेंगे। एग्जाम में आपको मिलेगा तो क्वेश्चन लगो ऐसा ही मिलेगा। बोले इसने कहा कि सोना पानी से उन्नीस गुना भारी है। जब देखो हम यहाँ पे तीन चीज़ें लेते हैं तो तीनों चीज़ें किसी एक से इंटरलिंक होगी। जैसे उसने कहा सोना पानी से उन्नीस गुना भारी है, तो हमने कहा एक तो सोना है इसमें जो कि पानी से उन्नीस गुना भारी है, दूसरा तांबा पानी से नौ गुना भारी है, दूसरा है तांबा जो पानी से भारी है कितना, नौ गुना भारी है। और फिर कहा कि इन सभी को किस अनुपात में मिश्रित किया जाए ताकि मिश्र धातु पानी से पंद्रह गुना भारी हो, यानी सबका रिलेशन किससे, पानी से। इनको किस अनुपात में मिलाया जाए कि जो मिश्रण बनेगा वो पानी से कितना भारी होना चाहिए, पंद्रह गुना, तो पंद्रह आ जाएगा बीच में। अब लगा दो आप एलिगेशन। ये दोस्तों नौ है जो पोलियोग्रस्त टाइप का दिख रहा है आपको, उन्नीस में से पंद्रह जाएगा तो बचेगा चार, और पंद्रह में से नौ जाएगा तो बचेगा छः, छः और चार को दो से काट देंगे तो थ्री रेशो टू आ जाएगा। कितना आ जाएगा, थ्री रेशो टू। डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बड़ा ही आसान सवाल है, इसलिए लिया था कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, द्वारा पूछा जा सकता, संभावना है। ऐसा नहीं कि हर सवाल टफ ही होना चाहिए। मैथ्स पढ़ रहे हैं आप और वो भी अरिथमेटिक पढ़ रहे हैं आप, कोई बीएससी या एमएससी का मैथमेटिक्स नहीं पढ़ रहे हो आप, रिसर्च नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आता है, ना कि मैथ्स। उसका नाम दे दिया, हम बोलते हैं मैथ्स जनरली, ये क्या आपकी एप्टीट्यूड को चेक करने के लिए दिया होता है, ना कि आपकी मैथ्स की स्किल को चेक करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर टेंथ स्टैंडर्ड से कम लो लेवल का मैथ्स आता है, उससे ऊपर का बिल्कुल भी नहीं आता। देखो भाई, एक विस्की की बोतल में बयालीस परसेंट अल्कोहल है। विस्की का नाम सुन के लड़के खुश हो जाते हैं।
बोले विस्की की बोतल में 42% अल्कोहल है, 42%, उसमें से कुछ हिस्सा निकालकर उसको 17% अल्कोहल वाली विस्की से बदल दिया गया। चलो हम ये कहते हैं कि ये पहले प्रकार की एक विस्की थी, ये पहले प्रकार की विस्की थी, इसमें जो अल्कोहल था वो कितना था, 42%। और दूसरी वाली जो विस्की ली उसमें से 17% अल्कोहल वाली विस्की से रिप्लेस कर दिया, इसमें से कुछ हिस्सा निकाला और इसमें बदले में कितना डाल दिया, 17% अल्कोहल हो वो वाली विस्की डाल दी, 17% अल्कोहल वाली। ऐसा करने की वजह से जो दोनों का मिक्सचर बना, ऐसा करने की वजह से जो दोनों चीज़ों का मिक्सचर बना उसमें अल्कोहल की मात्रा 27% रह गई। कितनी, 27%। तो बताइए कितना भाग निकाला गया, तो, तो बताइए कितना भाग निकाला गया। सबसे पहले तो मुझे उनकी मात्रा का अनुपात निकालना पड़ेगा, किसकी, पहली वाली विस्की और दूसरी वाली विस्की। हमने कहा 42 में से 27 जाएगा, 12 में से 7 गया 5 और 3 1 बचा। 27 में से 17 जाएगा तो ये बचेगा 10। 10 रेशो 15, अगर दो पाँच से काट दूं तो ये दो बार, 5 से काट दूं तो ये 3 बार है, यानी इनकी क्वांटिटी का जो रेशो आया वो कितना आ गया, टू रेशो थ्री। इनकी क्वांटिटी का रेशो आ गया टू रेशो थ्री। अगर मैं आपसे कहता हूं इनकी टोटल क्वांटिटी कितनी है तो आप कहोगे जी 5। कितनी है, 5। वो कह रहा है कितना हिस्सा निकाला गया था, यही वाला हिस्सा तो निकाला गया था, दूसरा वाला इसकी जगह ही मिलाया गया था, इसमें से कुछ निकाल के यही वाला तो मिलाया गया। हमने कहा 3 निकाला गया, जितना मिलाया गया उतना ही तो निकाला गया होगा। कितने में से, बोले 5 में से, तो आंसर आएगा तीन बट्टे पाँच, three by five. D is the right answer, D इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चलो इस क्वेश्चन में मैं आपको ये बता रहा हूं कि प्रॉफिट एंड लॉस में एलिगेशन का इस्तेमाल कैसे करते हैं। ये देखो, ये प्रॉफिट एंड लॉस में यूज किया गया एलिगेशन का, वो कैसे करते हैं। सवाल पढ़िए फटाफट से। एक व्यापारी के पास 980 केजी चावल थे, एक व्यापारी के पास 980 केजी चावल थे, उसने इसका एक हिस्सा 20% के लाभ पर और शेष 8% के लाभ पर बेच दिया, ताकि कुल मिलाकर उसे 12% का मुनाफा, मुनाफा का मतलब भी लाभ ही होता है, लाभ या प्रॉफिट, ठीक है, ताकि उसे ओवरऑल 12% का प्रॉफिट हो सके। तो उसने 8% के लाभ पर कितना चावल बेचा। हम एक तरफ लिखते हैं 20% प्रॉफिट। प्रॉफिट के लिए आप दोस्तों प्लस लगा लें, क्योंकि नेक आपको हानि वाले सवाल भी मिलेंगे, यानी लॉस वाले क्वेश्चन। एक हिस्सा चावल का 20% के लाभ पर और दूसरा हिस्सा बेचा गया था 8% के लाभ पर। ऐसा करने की वजह से उसको जो ओवरऑल लाभ हुआ, जो कुल मिला के लाभ हुआ, वो कितना का हुआ, 12% का। कुल लाभ का मतलब क्या है, मिश्रण पर लाभ।
उसने कहा 960 में से उसने कह दिया मान लो 500 किलो मैं 20 परसेंट के लाभ पर बेचूंगा, शेष जो बचेगा 8 परसेंट पर बेचूंगा। अगर दोनों मिश्रण की बात करें यानी दोनों प्रकार के चावल की बात करें तो उस पर कुल मिला के जो लाभ हुआ वो कितने का हुआ, 12 परसेंट का हुआ। तो हम सबसे पहले तो 12 को बीच में रखेंगे। क्यों रखेंगे? क्योंकि ये मिश्रण वाली वैल्यू है और मिश्रण वाली हमेशा कहाँ आती है, बीच में आती है। 20 में से 12 गया, 12 गया तो बचेगा 8 और 12 में से 8 गया तो बचेगा 4। ये जो रेशो आया ये किस चीज़ का है, इनकी मात्रा का। आपने क्या लगाया, लिया था यहाँ पर प्रॉफिट लिया था, आपने क्या लिया था, प्रॉफिट, प्रॉफिट का इस्तेमाल किया था और रेशो जो आएगा वो अक्सर किस चीज़ का आएगा, मात्रा का आएगा। जनरली यहाँ पे जो रेशो निकल के आता है वो किस चीज़ का आता है, इनकी क्वांटिटी, क्वांटिटी या मात्रा का निकल के आता है, ठीक है। तो मात्रा का रेशो आ गया चार रेशो आठ, मैंने काट दिया चार से चार एकम चार, चार दूनी आठ, one ratio two, one ratio two आ गया। लेकिन हमारे पास जो चावल था वो कितना था, 960 केजी। कितना है दोस्तों, 960 केजी। लेकिन रेशो में कितना है चावल, एक और दो तीन केजी, एक और दो को जोड़ें तो तीन, तीन रेशो की वैल्यू कितनी दे रखी सवाल में, 960। अगर मैं तीन से इसके इसे काट दूं तो ये तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, तीन सौ बीस के जी आ गया। एक रेशो की वैल्यू 320 केजी आ गई। उसने ये पूछा है आपसे कि 8% लाभ पर कितना चावल बेचा, तो मैं कहूँगा कि 8% के लाभ पर 2 यूनिट चावल बेचा। कितना, 2 यूनिट। तो दो रेशो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बोले दो रेशो की वैल्यू तीन दूनी छः, दो दूनी चार और एक जीरो, छः सौ चालीस के जी। कितनी, six forty K G. D is the right answer, D is the right answer. समझ पा रहे हैं इस बात को? बड़े आसान सवाल है, बहुत प्यारे से सवाल है। आज की क्लास का आखिरी सवाल देखते हैं फटाफट और क्लास को ख़त्म करते हैं। आप यहाँ से एक चीज़ समझ पाए होंगे कि एलिगेशन का यूज ऐसा नहीं है कि एलिगेशन के लिए पर्टिकुलर एक सवाल है या फिर एक कोई चैप्टर है। एलिगेशन एक ऐसा चैप्टर है जो कई जगह लगाया जाता है। ऑलमोस्ट हर चैप्टर में एलिगेशन का इस्तेमाल हो सकता है और एलिगेशन के माध्यम से क्वेश्चन को आसान बनाता है, बनाया जाता है। देखो भाई सवाल को, एक दुकानदार 60 केजी चीनी में से कुछ 20% के लाभ पर तथा बाकी 10% की हानि पर बेचता है। दोस्तों इस बार आपको क्या दे रखी है, लॉस यानी हानि। एक दुकानदार के पास 60 किलो चीनी है, उसमें से कुछ तो 20% के प्रॉफिट पर, मैंने कहा प्रॉफिट के लिए आपको प्लस लेना है और हानि के लिए लॉ माइनस, और बाकी की चीनी कितने पर बेचता, 10% की हानि पर। इस प्रकार उसे कुल मिला के 14% का लाभ होता है। दोस्तों कितने का होता है, 14% का लाभ होता है। तो उसने आपसे पूछा है कि हानि पर बेचने वाली मात्रा बताओ, हानि पर बेची जाने वाली मात्रा बतानी है। देखो कुल मिलाकर उसे 14% का क्या होता है, लाभ होता है। तो हमने बीच में जो लिखा प्लस फोर्टीन लिखा, कितना, प्लस फोर्टीन। अब आप पूछोगे क्यों लिखा, क्योंकि ये प्रॉफिट था, ये हानि थी, ये प्रॉफिट है।
अब देखो, आपको घटाना तो आता होगा, कुछ लोगों को वो भी नहीं आता होगा अभी, तो हम सिखाएंगे। यहाँ पे 20 में से 14 जाएगा 6 बचेगा, 14 में से 10 जाएगा 4 लिख देंगे लोग, जो कि बिल्कुल गलत है। देखो क्यों गलत है कि मैं घटाता कैसे हूँ, मैं आपसे ये कहता हूँ सब्सट्रैक्ट करना है तो बड़ी में से छोटी वैल्यू घटाओ, यानी इसमें से इसको घटाया जाता है, तो हम कहते हैं 20 माइनस चौदह ऐसे लिखेंगे, ठीक है। इस साइड क्या होगा, बड़ी में से छोटी वैल्यू घटाते हैं, बड़ी वैल्यू कौन सी, 14 या 10, 14, 14 माइनस माइनस 10। वो वाली वैल्यू माइनस लगाने का रीजन क्या था, माइनस लगाने का रीजन यही है कि वो minus negative value already negative है, वो वैल्यू कैसी है, पहले से ही नेगेटिव है। अब देखो 14 माइनस माइनस हो जाएंगे प्लस, तो ये बन जाएगा 24, और 14 में से 20 में से 14 गया तो बन जाएगा 6, 6 कम 6, 6 से 4 बार, फोर रेशो वन आ गया, इनकी मात्रा का रेशो आ गया फोर रेशो वन। और फोर रेशो वन यानी दोनों को जोड़ें तो बनता है 5, 5 रेशो की वैल्यू दोनों मात्राओं को जोड़ें, अगर दोनों की क्वांटिटी का रेशो देखें तो 4 और 1 होता है 5, लेकिन वास्तविक क्वांटिटी कितनी है 60 केजी। एक्चुअल क्वांटिटी कितनी है दोस्तों 60 केजी। तो मैं ये कह सकता हूँ 4 और 1 5 है, 5 रेशो की वैल्यू अगर 60 किलो है तो आप मुझे बताइए एक रेशो की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, बोले 12। एक रेशो की वैल्यू आ गई 12 केजी। आपसे पूछा है हानि पर कितना बेचा गया, बोले हानि पर एक रेशो ही बेचा गया था। हानि पर कितना बेचा गया था, एक रेशो, तो एक रेशो की वैल्यू कितनी आ गई 12 केजी। 12 केजी इस क्वेश्चन का उत्तर होगा, 12 केजी इस क्वेश्चन का उत्तर होगा। तो बात समझ पाए? आज की क्लास यहीं पर ख़त्म करते हैं। उससे पहले आप बातें को समझ लीजिए कि जितना आपको पढ़ाया गया है नेक्स्ट क्लास में एक क्लास और होने वाली है इसकी, तो आपको आप जो लास्ट के दो क्वेश्चंस आपको दिखाए मैंने, उसमें ये बताया गया कि प्रॉफिट एंड लॉस का कैसे यूज हुआ है। अभी अगली क्लास और होने वाली है, उसमें मैं सी I S I के क्वेश्चंस, टाइम एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन और जो जो क्वेश्चन बन सकते हैं, या फिर आपने जानवरों वाले जो क्वेश्चन पढ़े होंगे जो कि MPPSC ने लास्ट ईयर्स के एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा है, मैं 5-6 क्वेश्चंस आपको वो वाले कराऊंगा कि इनको एलिगेशन से कितनी आसानी से वो कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।